नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 28 नवंबर, दिन मंगलवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। hi-tech हुई BiharPolice, online दर्ज होगी FIR. रोजगार देने के लिए 18 जिलों में खुलेंगे कौशल केंद्र। लाखों बच्चों के लिए चलेगी विशेष कक्षा, होगी अलग परीक्षा। Manoj Bajpayee ने जीता Filmfare Award. गुवाहाटी में खेला जाएगा भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच टी ट्वेंटी सीरीज का तीसरा मुकाबला। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। डाक विभाग में 1899 पदों पर निकली भर्ती। भारतीय डाक विभाग में multitasking staff, postal assistant, sorting assistant, postman, mail guard के 1899 रिक्त पदों पर भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह आधिकारिक website D O P S P O R T S R E C R U I T M E N T dot C E P T dot G O V dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 9 दिसंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो मल्टीटास्किंग स्टाफ के पदों पर आवेदन करने के लिए 10 कक्षा उत्तीर्ण करने के साथ स्पोर्ट्स में योग्यता हासिल की हो। पोस्टमैन, मेल गार्ड के पदों पर आवेदन करने के लिए 10वीं 12वीं कक्षा उत्तीर्ण होना आवश्यक है। इसके साथ ही अभ्यर्थी के पास हल्के या दोपहिया वाहन का ड्राइविंग लाइसेंस और कंप्यूटर पर काम करने का ज्ञान होना चाहिए। वहीं इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए जारी किए गए अधिसूचना को एक बार जरूर देख लें। मखाना व्यंजन प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए जल्द करें आवेदन। मखाना की खेती बिहार में बड़े पैमाने पर देखी जाती है। मखाना किसानों को प्रोत्साहित करने हेतु बिहार सरकार द्वारा कई तरह के कार्यक्रम भी चलाए जाते हैं। अब एक बार फिर से बिहार में प्रदेश सरकार मखाना महोत्सव 2023 के तहत मखाना व्यंजन प्रतियोगिता का आयोजन करने वाली है। पहले राउंड में यह प्रतियोगिता 28 नवंबर को कृषि भवन मीठापुर patna में आयोजित होगी। यहां पर व्यंजनों का मूल्यांकन निर्णायक मंडल द्वारा किया जाएगा। वहीं 2 दिसंबर को ज्ञान भवन गांधी मैदान patna में फाइनल राउंड आयोजित होने वाले हैं। प्रतियोगिता में प्रतियोगी मखाने से बना स्नैक्स, डेजर्ट या मेन कोर्स भी ला सकते हैं। ध्यान रखें कि व्यंजन अपने घर से अपने बर्तन में पका हुआ ले जाना है। इस प्रतियोगिता में वे सभी महिला और पुरुष भाग ले सकते हैं जिनकी उम्र सीमा 18 वर्ष से अधिक हो। प्रतियोगिता के दौरान सफल विजेताओं को आकर्षक पुरस्कार दिए जाएंगे। जो व्यक्ति इस प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए इच्छुक हैं वे इसके आधिकारिक website horticulture dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। प्रतियोगिता से जुड़ी अन्य किसी प्रकार की अधिक जानकारी के लिए भी आप इस वेबसाइट पर जाकर विजिट कर सकते हैं या नौ चार तीन एक आठ एक आठ नौ छह छह पर कॉल कर सकते हैं।
बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे विक्रमशिला विश्वविद्यालय के अवशेष के बारे में। बिहार प्रांत के भागलपुर जिले में स्थित विक्रमशिला एक अंतर्राष्ट्रीय ख्याति का शिक्षा केंद्र रहा है। विक्रमशिला के महाविहार की स्थापना नरेश धर्मपाल ने 775 से 800 ईस्वी में करवाई थी। यहाँ 160 विहार तथा व्याख्यान के लिए अनेक कक्ष बने हुए थे। धर्मपाल के उत्तराधिकारी तेरहवीं शताब्दी तक इसे राजकीय संरक्षण प्रदान करते रहे। परिणाम स्वरूप विक्रमशिला लगभग चार शताब्दियों से भी अधिक समय तक अंतर्राष्ट्रीय ख्याति का विश्वविद्यालय बना रहा। विश्वविद्यालय में अध्ययन के विशेष विषय व्याकरण, तर्कशास्त्र, मीमांसा, तंत्र विधिवाद आदि थे। आचार्यों में दीपंकर श्री ज्ञान का नाम सर्वाधिक उल्लेखनीय है, जो इस विश्वविद्यालय के कुलपति थे। कहा जाता है कि बख्तियार खिलजी नामक मुस्लिम आक्रमणकारी ने सन ग्यारह सौ तिरानवे के आसपास इसे नष्ट कर दिया था। वर्तमान समय में विश्वविद्यालय के भग्नावशेष को देखकर इसके गौरवशाली अतीत और विख्याति की अनुभूति कर सकते हैं। रोजगार देने के लिए 18 जिलों में खुलेंगे कौशल केंद्र। बेरोजगारों को प्रशिक्षण देकर नामी गिरामी कंपनियों में रोजगार दिलाने के उद्देश्य से बिहार सरकार के श्रम संसाधन विभाग के द्वारा अगले वर्ष फरवरी महीने से राज्य के 18 जिलों में एक एक मेगा कौशल केंद्र शुरू किया जाएगा, जिसमें विभिन्न कंपनियों के सहयोग लेने की योजना तैयार की गई है। बता दें कि ये कंपनियां बेरोजगारों को प्रशिक्षण देकर अपनी कंपनी में रोजगार उपलब्ध करवाएगी। मालूम हो कि इसको लेकर विभाग की ओर से जिन कंपनियों के साथ विचार विमर्श किया जा चुका है, उनमें विश्व bank, British Council, TCS, WSC, NASSCOM, Barbeque Nation, V Mart, Zomato और रिलायंस जियो के नाम शामिल है। इस बारे में श्रम संसाधन विभाग के मंत्री सुरेंद्र राम के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि बाजार में कुशल श्रमिकों की बढ़ती मांग को देखते हुए सात निश्चय दो के तहत बिहार के सभी जिलों में मेगा कौशल केंद्र स्थापित करने का निर्णय लिया गया है। ऐसे में पहले पायलट प्रोजेक्ट के तहत कुछ जिलों में इस केंद्र को खोले जा रहे हैं। hi-tech हुई BiharPolice, ऑनलाइन दर्ज होगी FIR. एडीजी के द्वारा बीते दिन जानकारी देते हुए बताया गया है कि BiharPolice की कार्य व्यवस्था को और भी सुदृढ़ किया जा रहा है, जिसके तहत राज्य के 900 थानों में सीसीटीएनएस के जरिए आवेदकों के ऑनलाइन FIR रजिस्टर्ड किए जाएंगे, जिससे कि अपराधियों की पूरी कुंडली का आदान प्रदान कम समय में हो सकेगा। उन्होंने कहा कि पुलिस न्यायालय, प्रोसिक्यूशन और जेल से संपर्क सीसीटीएनएस से जोड़ आंकड़ों को आदान प्रदान किया जाए, इस दिशा में कार्य जारी है। मालूम हो कि ऑनलाइन FIR सिस्टम की शुरुआत किए जाने से बिहार के जिलों में अपराध कर अब अपराधी बिहार सहित अन्य राज्यों में भी छिपकर आसानी से नहीं रह पाएंगे और साथ ही पुलिस के द्वारा किसी भी अपराधी की कुंडली बैठे-बैठे ही हासिल की जा सकती है। लाखों बच्चों के लिए चलेगी विशेष कक्षा, होगी अलग परीक्षा। राज्य के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले कमजोर बच्चों के लिए 1 दिसंबर 2023 से विशेष दक्ष क्लास आयोजित हो रही है।
जिसमें इन बच्चों को वार्षिक परीक्षा में उत्तीर्ण करवाने पर ध्यान दिया जाएगा। वहीं वार्षिक परीक्षा में पास होने के बाद भी इन बच्चों के लिए एक अलग से परीक्षा आयोजित की जाएगी और इनके पढ़ाई का स्तर जांचा जाएगा और यह जानकारी प्राप्त की जाएगी कि विशेष कक्षा से बच्चों को कितना लाभ मिला है। बता दें कि इन बच्चों की होने वाली परीक्षा को लेकर कैलेंडर भी जारी किया जाएगा। बता दें कि अब परीक्षा जिले के डायट, बायट, पीटीईसी और सीटीई में रखी जाएगी। मालूम हो कि परीक्षा के लिए प्रश्न पत्र तैयार करने की जिम्मेदारी भी इन्हीं संस्थानों को दी गई है। वहीं इस परीक्षा की मॉनिटरिंग की जिम्मेदारी एससीईआरटी को भी दी गई है। इस परीक्षा में स्कूलों की ओर से चयनित सभी बच्चों को भाग लेना अनिवार्य होगा। e-KYC नहीं करवाई तो बंद हो सकती है Gas subsidy. अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो रसोई गैस की सब्सिडी का लाभ उठाते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि अब आप रसोई गैस पर दी जाने वाली सब्सिडी का लाभ नहीं उठा पाएंगे जब तक आप e-KYC नहीं करते हैं। इसको लेकर सभी गैस एजेंसियों को निर्देश दे दिया गया है और बता दिया गया है कि वे अपने सभी उपभोक्ताओं का e-KYC जरूर करवाएं। इस बारे में दी गई जानकारी के अनुसार 25 नवंबर से सभी उपभोक्ताओं का बायोमेट्रिक के माध्यम से e-KYC का कार्य शुरू कर दिया गया है, जो कि 15 दिसंबर 2023 तक किया जाएगा। बता दें कि इस काम में काफी कर्मियों को लगाया गया है ताकि काम को जल्दी से जल्दी पूरा किया जा सके। बता दें कि सभी उपभोक्ताओं को अपने आधार कार्ड की फोटोकॉपी के साथ गैस एजेंसी पर बायोमेट्रिक के माध्यम से e-KYC कराना होगा। यह काम सुबह 11 बजे से शाम 5 बजे तक किया जा रहा है। ऐसे में जिन उपभोक्ताओं के द्वारा e-KYC नहीं करवाया जाएगा उन्हें सब्सिडी से वंचित रहना पड़ेगा। Manoj Bajpayee ने जीता Filmfare Award. 26 नवंबर को संपन्न हुए Filmfare Award के ओटीटी सेक्शन में बिहार के लाल और बॉलीवुड के जाने माने अभिनेता Manoj Bajpayee को उनकी फिल्म सिर्फ एक बंदा काफी है और गुलमोहर के लिए बेस्ट एक्टर के अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इस बात की जानकारी उन्होंने खुद अपने सोशल मीडिया पर पोस्ट शेयर कर दी गई है। उन्होंने पोस्ट शेयर कर अपने फैंस और फिल्म से जुड़े सभी लोगों को धन्यवाद दिया। इसके साथ ही उन्होंने बेस्ट डायरेक्टर के लिए चुने गए अपूर्व सिंह कार्की, क्रिटिक्स बेस्ट एक्ट्रेस के लिए चुने गए शर्मिला टैगोर को, बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर के लिए चुने गए सूरज शर्मा को और अन्य सभी लोगों को बधाई और शुभकामनाएं दी गई। राज्य में ओपीडी की सेवा अब दोपहर के बाद भी। बिहार सरकार के स्वास्थ्य विभाग के द्वारा आम सूचना जारी करते हुए यह जानकारी दी गई है कि अब बिहार के सभी सरकारी चिकित्सा महाविद्यालय अस्पतालों एवं सदर अस्पतालों में शीतकालीन समयावधि यानी कि नवंबर से फरवरी तक ओपीडी की सेवा अब दोपहर के बाद भी उपलब्ध करवाई जाएगी। बता दें कि दिए गए जानकारी के अनुसार ओपीडी सेवा का निबंधन सुबह 8 बजे से दोपहर 1:30 बजे तक और शाम के लिए दोपहर 2 बजे से शाम 4 बजे तक निर्धारित किया गया है। वहीं ओपीडी का समय सुबह 9 बजे से दोपहर 2 बजे तक और शाम में दोपहर 3 बजे से शाम 5 बजे तक निर्धारित किया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि रविवार एवं सरकारी छुट्टी के दिन यह ओपीडी सेवा बंद रहेगी। वहीं अगर दो पालियों में चल रही ओपीडी सेवा संबंधी किसी प्रकार की शिकायत या सुझाव है तो इसके लिए टोल फ्री नंबर 104 पर संपर्क किया जा सकता है।
Bihar board matric व इंटर के प्रतिभावान छात्रों को मिलेगा सम्मान। प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की जयंती पर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की तरफ से मेधा दिवस का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें Bihar Board की ओर से मैट्रिक व इंटर वार्षिक परीक्षा 2023 के 120 मेधावी छात्र व छात्राओं को सम्मान किया जाएगा। बता दें कि इन 120 मेधावी छात्र छात्राओं में से इंटर में साइंस में टॉप 6 में 9, कॉमर्स में टॉप 6 में 13 और आर्ट्स में टॉप 6 में 8 स्टूडेंट्स शामिल है। वहीं इसके अलावा मैट्रिक में टॉप 10 में 90 स्टूडेंट्स के नाम शामिल हैं। मालूम हो कि मैट्रिक वार्षिक परीक्षा में प्रथम स्थान पाने वाले छात्र को एक एक लाख रुपए से पुरस्कृत किया जाएगा, तो वहीं द्वितीय स्थान प्राप्त करने वाले छात्र को पचहत्तर पचहत्तर हजार रुपए और तृतीय स्थान प्राप्त करने वाले छात्र को पचास पचास हजार रुपए दिए जाएंगे। कैश के अलावा इन छात्रों को एक एक laptop, Kindle e book reader, प्रशस्ति पत्र व मेडल भी दिया जाएगा। इसके अलावा इस परीक्षा में चौथे से दसवें स्थान पर रहने वाले छात्र को दस दस हजार रुपए प्रशस्ति पत्र, मेडल व लैपटॉप देकर सम्मान किया जाएगा। वहीं इंटर के वाणिज्य, कला एवं विज्ञान संकाय के छात्र को अलग अलग सम्मान दिया जाएगा। Bihari Birthday Special में आज हम बात करेंगे Kameshwar Singh के बारे में। Kameshwar Singh का जन्म आज ही के दिन 1907 में हुआ था। यह उन्नीस सौ उनतीस से उन्नीस सौ बावन तक दरभंगा राज के जमींदार थे। वे अपनी दानशीलता के लिए प्रसिद्ध थे। भारत के राजवाड़ों में दरभंगा राज का अपना खास स्थान रहा है। दरभंगा राज बिहार के मिथिला क्षेत्र में लगभग 6200 किलोमीटर के दायरे में था। इसका मुख्यालय दरभंगा शहर था। इस राज की स्थापना मैथिल ब्राह्मण जमींदारों ने सोलहवीं सदी की शुरुआत में की थी। ब्रिटिश राज के दौरान तत्कालीन बंगाल के 18 सर्किल के चार हजार चार सौ पंचानवे गांव दरभंगा नरेश के शासन में थे। राज के शासन प्रशासन को देखने के लिए लगभग 7,500 अधिकारी बहाल थे। वह 1935 में दरभंगा में स्थापित अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के संरक्षक थे। उन्होंने कलकत्ता में दरभंगा कप टूर्नामेंट शुरू किया था, जिसमें लोहार, पेशावर, मद्रास, दिल्ली, जयपुर, मुंबई, अफगानिस्तान और इंग्लैंड की टीम शामिल हुई थी। उन्होंने लहेरियासराय पोलो स्टेडियम सहित 4 इंडोर और आउटडोर स्टेडियम बनाए। मुख्यमंत्री पिछड़ा वर्ग प्रवेशोत्तर छात्रवृत्ति योजना 2023 के लिए आवेदन करने की तारीख बढ़ी। बिहार सरकार के द्वारा मुख्यमंत्री पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग प्रवेशोत्तर छात्रवृत्ति योजना 2023 के तहत ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि को बढ़ा दिया गया है। बता दें कि इस योजना का लाभ शैक्षणिक वर्ष 2023-24 में बिहार के सरकारी तथा गैर सरकारी संस्थानों में पढ़ने वाले छात्र छात्राओं को मिलेगा। मालूम हो कि इस योजना के तहत पचहत्तर हजार रुपए से 4 लाख रुपए तक का स्कॉलरशिप दिया जाता है। वहीं अब इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तिथि को बढ़ाकर 31 दिसंबर 2023 तक कर दिया गया है। ऐसे में आवेदन करने के लिए PMS portal H T T P colon slash slash P M S online dot B I H dot N I C dot in पर विजिट करें और ऑनलाइन आवेदन करें। हालांकि बिहार सरकार की ओर से इस योजना का लाभ पाने के लिए कुछ योग्यता भी निर्धारित की गई है, जिसके तहत आवेदक बिहार राज्य का स्थायी निवासी होना चाहिए। आवेदक पिछड़ा वर्ग अथवा अत्यंत पिछड़ा वर्ग से संबंध रखता हो, स्वयं की आय सहित माता पिता अभिभावक की वार्षिक आय तीन लाख से अधिक नहीं होनी चाहिए और आवेदक राज्य के अंदर अवस्थित सरकारी संस्थानों, मान्यता प्राप्त गैर सरकारी संस्थानों में प्रवेशोत्तर पाठ्यक्रम में अध्ययनरत होना चाहिए। सुविधा ऐप से ऐसे करें बिजली बिल का भुगतान। अगर आप भी सुविधा ऐप के माध्यम से बिजली बिल का भुगतान करना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि इस ऐप से बिजली भुगतान करने के लिए सबसे पहले अपने फोन में इस ऐप को इंस्टॉल करें और फिर अपने मोबाइल नंबर से खाता बनाएं और लॉगिन करें। बिजली बिल के भुगतान के लिए बिलिंग एंड पेमेंट सर्विस के विकल्प का चयन करें। उसके बाद जनरेट बिल के विकल्प का चयन करें। अपना कंज्यूमर नंबर डालें और अपने बिजली बिल की पूरी जानकारी देखें और बिजली बिल का अपनी प्राथमिकता के हिसाब से भुगतान करें। वहीं अगर आप इस ऐप की मदद से बिजली सेवाओं के लिए पेपरलेस आवेदन करना चाहते हैं तो इसके लिए ऐप में न्यू कनेक्शन सर्विसेज के विकल्प का चयन करें। आवश्यक जानकारी और दस्तावेज को फोन के माध्यम से ही अपलोड करें। इसके बाद सबमिट के बटन पर क्लिक करें। आपका आवेदन जमा हो जाएगा और उसके बाद सारे दस्तावेजों की जांच करने के बाद आपको बिजली सेवाएं उपलब्ध करा दी जाएंगी। इसके अलावा अगर आप इस ऐप की मदद से बिजली लोड परिवर्तन के लिए ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो इसके लिए ऐप पर लोड चेंज के विकल्प का चयन करें। अपना कंज्यूमर नंबर डालें और अपने अनुसार बिजली लोड को बदले। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए टोल फ्री नंबर एक नौ एक दो पर संपर्क करें। बिहार सरकार दूध उत्पादन पर देगी सब्सिडी। बिहार सरकार के द्वारा अब दूध का उत्पादन करने वाले पशुपालकों को सब्सिडी दिया जाएगा। इसके लिए पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग के द्वारा 10 करोड़ रुपए की स्वीकृति भी दे दी गई है। मालूम हो कि सब्सिडी का लाभ उन्हीं को मिलेगा जो सहकारी समिति के माध्यम से दूध बेचते हों। इसके तहत अप्रैल से जून के बीच इक्यानवे दिन का भुगतान पशुपालकों को सहकारी दुग्ध समितियों के माध्यम से किया जाएगा। इसके तहत अप्रैल से जून के बीच इक्यानवे दिन का भुगतान पशुपालकों को सहकारी दुग्ध समितियों के माध्यम से किया जाएगा, जो कि डीबीटी के माध्यम से पशुपालकों के खाते में किया जाएगा। बता दें कि इस योजना के तहत पशुपालकों को तीन रुपए प्रति लीटर का अनुदान दिया जाएगा। मालूम हो कि राज्य में सभी आठ दुग्ध संघ है, जिनमें करीब सत्ताईस हजार समितियां जुड़ी हुई हैं। इस बारे में पशुपालन विभाग का मानना है कि अनुदान मिलने पर दुग्ध उत्पादन में वृद्धि होगी और गर्मी के दिनों में दूध का उत्पादन घटने के बावजूद भी पशुपालकों को कोई घाटा नहीं होगा। बिहार के तापमान में उतार चढ़ाव जारी। नवंबर का महीना अब जाने को है, लेकिन बिहार में मौसम का मिजाज कुछ अजब ही बना हुआ है। बीते कुछ दिनों से ठंड ने असर दिखाया है। रात और सुबह के तापमान में उतार चढ़ाव नजर आ रहा। patna मौसम केंद्र के मुताबिक अगले कुछ दिन अभी ऐसा ही मौसम रहेगा। तापमान में उतार चढ़ाव जारी रहने के आसार हैं। मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार राज्य में अगले दो दिनों के दौरान कई जगहों पर पारा ऊपर जा सकता है।
राज्य में न्यूनतम तापमान दो से तीन डिग्री ऊपर जाने के आसार हैं। इसके बाद तापमान में गिरावट के आसार हैं। सुबह के समय राज्य के उत्तर पूर्व और उत्तर मध्य भागों के एक या दो स्थानों में हल्के से मध्यम स्तर का कुहासा एवं राज्य के शेष भागों में सुबह के समय हल्के स्तर का कुहासा या धुंध छाए रहने की संभावना है। बता दें कि मौसम विभाग के अनुसार राज्य का मौसम आमतौर पर शुष्क बना रहेगा। उन्नीस देशों में बिना वीजा के कड़े भ्रमण। अगर आप घूमने के शौकीन हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि उन्नीस ऐसे देश हैं जिन्होंने भारतीयों को वीजा फ्री एंट्री की सुविधा दे रखी है, जिनमें Sri Lanka, Malaysia, Bhutan, Mauritius, Maldives, Nepal, Hong Kong, Thailand, Haiti, Dominica, Barbados, Trinidad, Tobago, Serbia, Grenada, Montserrat, Senegal, Samoa, Saint Vincent and the Grenadines और न्यू आइलैंड के नाम शामिल है। वहीं इसके अलावा छब्बीस देश ऐसे हैं जिनके द्वारा वीजा ऑन अराइवल की सुविधा दी गई है, जिनमें Iran, Qatar, Jordan, Laos, Indonesia, Fiji, Jamaica, Madagascar, Rwanda, Zimbabwe, Bolivia, Tunisia, Nigeria, Mauritania, Seychelles, Angola, Cabo Verde, Cook Island, Guinea Bissau, Kiribati, Republic of Marshall Island, Reunion Island, Tuvalu, Vanuatu और अन्य देश के नाम शामिल हैं। कुछ देश ऐसे भी हैं जो हमें ई वीजा की सुविधा दे रखे हैं, जिनमें रूस, ताइवान, तुर्की, दक्षिण कोरिया, सिंगापुर, न्यूजीलैंड, अर्जेंटीना जैसे कई अन्य देश शामिल हैं। जनसुराज अभियान से जुड़ी भोजपुरी एक्ट्रेस अक्षरा सिंह। बीते दिन भोजपुरी की जानी मानी एक्ट्रेस अक्षरा सिंह प्रशांत किशोर के जनसुराज अभियान से जुड़ गई हैं। वहीं इस दौरान उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि मैं बिहार की बेटी हूं और बिहार को सजाना संवारना चाहती हूं। उन्होंने कहा कि वह प्रशांत किशोर की सोच से प्रभावित होकर इस अभियान से जुड़ी हैं। भविष्य में किसी राजनीतिक पार्टी से जुड़ने के सवाल पर अक्षरा सिंह के द्वारा कहा गया कि अभी मैंने कोई फैसला नहीं लिया है। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि अगर जनता का आशीर्वाद मिलेगा तो मैं जरूर चुनाव लड़ूंगी। मैं इस अभियान से अपने माता पिता का आशीर्वाद लेकर जुड़ी हूं। वहीं जब उनसे पत्रकारों के द्वारा सवाल पूछा गया कि मनोज तिवारी, रवि किशन शुक्ला और दिनेश लाल यादव निरहुआ जैसे भोजपुरी एक्टर एक उम्र के बाद पॉलिटिक्स में आए, आपने जल्दबाजी तो नहीं कर दी? इस पर अक्षरा सिंह कहती हैं कि यही सोच तो बदलनी है, राजनीति में अब यूथ को आने की जरूरत है। मंत्री अशोक चौधरी ने भाजपा पर साधा निशाना। बीते दिन भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी के द्वारा मीडिया कर्मियों से बातचीत करते हुए बीजेपी पर जमकर हमला बोला गया। उन्होंने आरक्षण के खिलाफ हाईकोर्ट में दायर की गई याचिका पर बोला कि यह सब पता था, इसलिए हम लोगों ने भारत सरकार से आग्रह किया है कि इसको नौवीं सूची में शामिल किया जाए। नौवीं सूची में शामिल होने के बाद इस तरह के कानूनी कार्रवाई पर रोक लग जाएगी। राज्य सरकार भी इस लड़ाई के लिए पूरी तरह मुस्तैद है। यह लड़ाई लंबी है, ऐसा नहीं है कि हम कोई निर्णय लेंगे और वह मंजूर हो जाएगा। राज्य सरकार हर तरह से लड़ाई लड़ने को तैयार है। जैसे जातीय गणना की लड़ाई बिहार सरकार ने जीती है, वैसे ही इस लड़ाई को भी हम जीत जाएंगे। इसके अलावा उन्होंने कहा कि हम भाजपा को शुभकामनाएं देते हैं, वह भी भारी पर लोगों को बुलाकर इतनी बड़ी रैली करा लें। उन्होंने कहा कि जिस नेता के द्वारा यह आरोप लगाया गया है कि सरकारी तंत्रों से भीम संसद में भीड़ इकट्ठा की गई है, उनसे मेरा यही कहना है कि आप भी रैली कर इतनी भीड़ इकट्ठा कर ले।
मुख्यमंत्री नीतीश पर बरसे जीतन राम मांझी। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और हम पार्टी के संरक्षक जीतन राम मांझी के द्वारा बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर एक बार फिर से जमकर हमला बोला गया। उन्होंने कहा कि गालीबाज नीतीश कुमार जी, आपके हर गाली और बेइज्जती का करारा जवाब मिलेगा। उन्होंने एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर लिखा कि नीतीश जी वैसे तो दलितों को तुम तराक और गंदी भाषा से ही संबोधित करते रहे हैं, पर कम से कम मंत्री पद की गरिमा का तो ख्याल रखते। मुझे गाली दी तो रत्नेश जी सीएम के पक्ष में खड़े हो गए। देखिए पक्ष लेने का नतीजा। गालीबाज नीतीश कुमार जी, आपके हर गाली और बेइज्जती का करारा जवाब मिलेगा। मालूम हो कि बिहार विधानसभा में आरक्षण को लेकर विधेयक पर चर्चा के दौरान नीतीश कुमार जीतन राम मांझी पर भड़क गए थे और कहा था कि उनकी गलती और मूर्खता की वजह से जीतन राम मांझी बिहार के मुख्यमंत्री बने थे। गुवाहाटी में खेला जाएगा भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच टी ट्वेंटी सीरीज का तीसरा मुकाबला। आज भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज का तीसरा मुकाबला गुवाहाटी के बरसापरा क्रिकेट स्टेडियम में शाम सात बजे से खेला जाएगा। बता दें कि इस मैदान पर अब तक तीन मुकाबले हुए हैं। एक मुकाबले में चेस करने वाली टीम सफल रही, वहीं दूसरे मैच में पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम को जीत मिली। एक मैच में यहां नतीजा नहीं निकल सका। टीम इंडिया का रिकॉर्ड यहां बराबरी का रहा है, उसे इस मैदान पर एक जीत और एक हार मिली है। खास बात यह भी है, यहाँ भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच भी एक बार टी ट्वेंटी मैच हो चुका है। उस मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया ने भारत को आठ विकेट से शिकस्त दी थी। बता दें कि आज होने वाले इस मुकाबले में अगर टीम इंडिया जीत जाती है तो वो सीरीज भी अपने नाम कर लेगी। वहीं ऑस्ट्रेलिया इस मैच को जीतकर सीरीज में वापसी करने की कोशिश करेगी। मालूम हो कि इस मैच का प्रसारण भारत में स्पोर्ट्स अठारह और कलर सिनेप्लेक्स टीवी चैनलों पर किया जाएगा। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। कैप्टन इंद्रानी सिंह उन्नीस सौ छियानवे में एयरबस ए तीन सौ विमान को कमांड करने वाली पहली महिला बनी। एशिया कप हॉकी का खिताब दक्षिण कोरिया ने उन्नीस सौ निन्यानवे में पाकिस्तान को हराकर जीता। भारत ने कांस्य पदक मलेशिया को हराकर जीता। प्रसिद्ध भारतीय चिकित्सक प्रमोद करण सेठी का जन्म उन्नीस सौ सत्ताईस में हुआ। भारत के प्रसिद्ध साहित्यकार व उपन्यासकार अमर गोस्वामी का जन्म उन्नीस सौ पैंतालीस में हुआ। भारत के महान विचारक, समाज सेवी तथा क्रांतिकारी ज्योतिबा फूले का निधन अठारह सौ नब्बे में हुआ। बंगाल के प्रसिद्ध दृष्टिहीन गायक सीडे का निधन उन्नीस सौ बासठ में हुआ। हिंदी के प्रसिद्ध नाटककार तथा सिनेमा कथा लेखक शंकर शेष का निधन उन्नीस सौ इक्यासी में हुआ। हिंदी के प्रमुख उपन्यासकारों में से एक देव नारायण द्विवेदी का निधन उन्नीस सौ नवासी में हुआ। प्रसिद्ध मराठी फिल्म निर्माता निर्देशक भालजी पेंढारकर का निधन उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ। वायरल खबर में आज हम बात करेंगे भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि कथित रूप से भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र द्वारा जारी किए गए एक पत्र के माध्यम से प्राप्तकर्ता पर कई आरोप लगाए जा रहे हैं और पत्र का जवाब देने की भी मांग की जा रही है। पीआईबी ने अभी ट्वीट में आगे लिखा है कि यह पत्र फर्जी है। भारत सरकार के तहत किसी भी संस्था ने ऐसा कोई पत्र नहीं भेजा है।
व्हाट्सएप वेब का करते हैं इस्तेमाल तो ये सेटिंग रखें ऑन। अगर आप भी व्हाट्सएप वेब का इस्तेमाल करते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि कई बार ऐसा होता है कि हम दफ्तर में व्हाट्सएप को ऑन कर एक जगह से दूसरी जगह चले जाते हैं। इस स्थिति में अगर कोई आपके सीट पर आता है तो कोई भी आपकी चैट्स को देख सकता है। ऐसे में अगर आप अपने चैट्स को दूसरों की नज़र में आने से बचाना चाहते हैं तो इसके लिए आप व्हाट्सएप वेब पर लॉक लगा सकते हैं। इसके लिए आपको कुछ स्टेप्स फॉलो करने होंगे। बता दें कि व्हाट्सएप वेब पर लॉक लगाने के लिए सबसे पहले सेटिंग में जाएं और फिर प्राइवेसी के ऑप्शन में आकर नीचे स्क्रीन लॉक के ऑप्शन पर क्लिक करें। अब पासवर्ड को डालें। आपको छह कैरेक्टर से बड़ा पासवर्ड सेट करना होगा। पासवर्ड सेट करने के बाद आप पासवर्ड लगने का टाइम भी चुन सकते हैं। कंपनी आपको एक मिनट, दस मिनट और तीस मिनट का ऑप्शन देती है। इसमें आपको व्हाट्सएप की तरह इमीडिएटली का ऑप्शन मिलता है। व्हाट्सएप वेब के साथ एक समस्या ये है कि अगर आप स्क्रीन लॉक को ऑन करने के बाद अकाउंट लॉग आउट करते हैं तो अगली बार फिर आपको इसे ऑन करना होगा। अगर आप पासवर्ड भूल जाते हैं तो आपको अकाउंट लॉग आउट करना होगा, जिसके बाद आपको फिर से नया पासवर्ड सेट करना होगा। सिलक्यारा सुरंग में फंसे इकतालीस मजदूरों को बाहर निकालने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। उत्तरकाशी के सिलक्यारा सुरंग में फंसे इकतालीस मजदूरों को बाहर निकालने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन लगातार जारी है। वहीं मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार खबर लिखे जाने तक सुरंग के ऊपर वर्टिकल ड्रिलिंग का काम किया जा रहा था और 30 मीटर तक ड्रिलिंग कर ली गई थी, जबकि पूरा अट्ठासी मीटर वर्टिकल ड्रिलिंग करना है। एआई के एक सदस्य विशाल चौहान के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया था कि मैनुअल ड्रिलिंग के लिए सभी तैयारियां पूरी कर ली गई है और अब कभी भी इसकी शुरुआत हो सकती है। उन्होंने बताया कि इसमें छह सदस्य की एक टीम होगी जो तीन तीन समूह में काम करेगी। वहीं ड्रिलिंग के दौरान धरती के अंदर हलचल पर नजर बनाए रखने के लिए सेंसर भी लगाए गए हैं। बता दें कि मैनुअल ड्रिलिंग का यह काम भारतीय सेना की इंजीनियरिंग बटालियन मद्रास सेपर्स की निगरानी में की जाएगी। मैनुअल ड्रिलिंग के लिए रैट माइनिंग विधि अपनाई जाएगी, जिसमें छोटी छोटी सुरंगें खोदी जाती हैं। टाटा देगा अट्ठाईस हजार लोगों को नौकरी। देश की दिग्गज टेक कंपनी टाटा ग्रुप की ओर से अट्ठाईस हजार लोगों को नौकरी दी जाने वाली है। दरअसल टाटा की ओर से अब देश में आईफोन बनाने की योजना बनाई गई है। बता दें कि अपने काम को तेजी से बढ़ाने के लिए टाटा ग्रुप की company Tata electronics private limited के द्वारा 125 मिलियन डॉलर में Wistron Infocomm manufacturing private limited को खरीद लिया गया है। ऐसे में अब टाटा इस विस्तार योजना के तहत होसूर आईफोन यूनिट में अट्ठाईस हजार लोगों को रोजगार मुहैया कराने की तैयारी कर रही है। इस यूनिट में कुल पाँच हजार करोड़ रुपए का निवेश होगा। बता दें कि ईटी की रिपोर्ट के अनुसार एक वरिष्ठ सरकारी अधिकारी के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार कंपनी यूनिट को मौजूदा आकार और क्षमता से डेढ़ से दो गुना तक विस्तारित करने पर विचार कर रही है। मालूम हो कि भारत में आईफोन का प्रोडक्शन करने वाली कंपनी में टाटा का भी नाम जुड़ गया है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, BiharPolice, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, भारत का कौन सा राज्य पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 की मेजबानी करेगा? Option A Assam, option B Sikkim, option C Manipur, option D Orissa.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उड़ीसा। अगला सवाल, मिशन अमृत सरोवर के क्रियान्वयन में कौन शीर्ष पर रहा है? Option A Bihar, option B Madhya Pradesh, option C Haryana, option D Uttar Pradesh. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश। अगला सवाल, बिहार में किस सरकार ने सबसे पहले स्कूलों में अंग्रेजी की पढ़ाई की अनिवार्यता समाप्त कर दी थी? ऑप्शन ए श्री कृष्ण सिंह की सरकार, ऑप्शन बी महामाया सरकार, ऑप्शन सी लालू सरकार, ऑप्शन डी बिंदेश्वरी मंडल की सरकार। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी महामाया सरकार। अगला सवाल, संपूर्ण क्रांति देश के किस राज्य से संबंधित है? Option A Rajasthan, option B Uttar Pradesh, option C Bihar, option D Paschim Bengal. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी बिहार। अगला सवाल, बिहार राज्य की सीमाओं का स्वतंत्रता उपरांत सर्वप्रथम गठन कब हुआ था? ऑप्शन ए उन्नीस सौ इकसठ, ऑप्शन बी उन्नीस सौ बावन, ऑप्शन सी उन्नीस सौ छप्पन, ऑप्शन डी उन्नीस सौ अंठावन। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी उन्नीस सौ छप्पन। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवालों का जवाब दिया है उनके नाम है विवेक मिश्रा, विकास दास, गोनर शर्मा, राजीव कुमार, पंचम वर्मा, अतीक खान, मोहम्मद सकीर हुसैन, रमन कुमार, रविशंकर, राजकिशोर महतो, मंटू कुमार, प्रयाग सिंह, राजा कुमार, नंद कुमार सिंह, दीपक कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार आज भारत टी ट्वेंटी के तीसरे मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ जीतकर सीरीज पर कब्जा कर पाएगी या नहीं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।